नमस्कार। पिछली बार मैंने आपको सद्गुरु श्री wamanrao pai जी के दो उद्देश्य बताए या दो संकल्प बताए और वे संकल्प पूरे करने के लिए हमें इस जन्म शताब्दी वर्ष में उसमें हमें प्रयास करने हैं। अब सद्गुरु जी ने ये जो जीवनविद्या का निर्माण किया है, उस जीवनविद्या का एक सिद्धांत है और वो क्या है कि तुम ही हो अपने जीवन के शिल्पकार। सद्गुरु जी की समूची जीवनविद्या इसी सिद्धांत पर आधारित है, ये याद रखिए। तुम ही हो अपने जीवन के शिल्पकार। अब ये जो महावाक्य सद्गुरु जी ने दिया है विश्व को, इसमें सद्गुरु जी ने क्या संदेश दिया है कि तुम स्वयं ही तुम्हारे जीवन के रचयिता हो, अन्य कोई भी नहीं। यही सद्गुरु जी हमें बताना चाहते हैं। यानी हमारे प्रयासों से ही हमें अपने जीवन का शिल्प बनाना है। यानी पूरा जिम्मा सद्गुरु जी ने आपके ऊपर सौंपा है, ये ठीक से समझ लें। उसी तरह सद्गुरु जी ने एक और बात बताई है और वो क्या है? प्रत्येक कृति राष्ट्रहित की, विश्व शांति की हो। ये सद्गुरु जी का संदेश इस जन्म शताब्दी वर्ष के अवसर पर ये संदेश हम हर तरफ, हर घर में पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। ये संदेश हम क्यों पहुंचा रहे हैं? क्योंकि सद्गुरु जी ने जिस जीवनविद्या का निर्माण किया, उसका उद्देश्य यही था कि राष्ट्र की प्रगति हो और राष्ट्रहित को सद्गुरु जी ने सबसे अधिक प्राथमिकता दी है। मैं फिर से कह रहा हूं, सद्गुरु जी ने राष्ट्रहित को प्राथमिकता दी है और ये पूरे देश में या यूं कहिए घर-घर में राष्ट्रहित का महत्व हमें पहुंचाना है। इसलिए जीवनविद्या का कोर क्या है, जीवनविद्या का हार्ट जिसे हम कहते हैं, वो राष्ट्रहित है। और इस विषय में मैं और जानकारी आपको देने ही वाला हूं आगे चलकर कि राष्ट्रहित साध्य करते हुए हमें अपना हित भी कैसे साध्य करना है, इस विषय पर भी मैं धीरे-धीरे आपसे चर्चा करने वाला हूं।
इसलिए सदगुरु जी ने दो सिद्धांत हमारे सामने प्रस्तुत किए और वो है, तुम ही हो अपने जीवन के शिल्पकार, और दूसरा सिद्धांत क्या है, हमारी हर एक कृति, हमारा हर एक कर्म राष्ट्रहित के लिए होना चाहिए और विश्व शांति के लिए होना चाहिए। गौर कीजिए, सदगुरु जी के ये जो विचार है, ये कितने महान विचार है, इस पर हमें गौर करना है। इसलिए सदगुरु जी ने क्या कहा है कि मुझे विचारों द्वारा क्रांति लानी है, वैचारिक क्रांति मुझे लानी है, विचारों द्वारा सारा परिवर्तन लाना है, और यही सदगुरु जी का लक्ष्य है और उसी को प्राप्त करने के लिए हम धीरे-धीरे इन विचारों पर रोशनी डालने वाले हैं।